Hello everyone, welcome back to my channel good food Gita. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गर्मी स्पेशल बहुत ही चटपटी चटनी की रेसिपी। यह चटनी बहुत ही सिंपल है और झटपट बन जाती है। तो यदि ये चटनी की रेसिपी आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ये चटनी मैं आम पुदीने से बनाऊंगी। गर्मियों में आम पुदीने आसानी से मार्केट में मिल जाती हैं। अभी तो मार्केट में खूब सारे भर भर के आम पुदीने आ रहे हैं और ये दोनों चीज़ें हम सभी के लिए फायदेमंद भी हैं। तो चलिए कच्चे कैरी यानी कि आम की चटनी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पुदीना लिया है, इसे मिंट भी कहा जाता है। यह पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसकी तासीर ठंडी होती है, तो इसे किसी न किसी रूप में खाइए, फायदा ही करेगा। इसे मैंने अच्छे से डूबते पानी में दो तीन बार धो लिया है। पुदीने के साथ साथ थोड़ा सा धनिया पत्ता भी लिया है। यहाँ पर मैं एक आम की चटनी बनाऊंगी। इसे भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। आम भी बहुत ही फायदेमंद होती है। यदि किसी को लू लग जाए तो इसे पका के इसका लेप पूरे शरीर में लगाया जाता है। चटनी को तीखी चटपटी बनाने के लिए चार हरी मिर्च और आठ नौ लहसुन की कली लिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से वॉश कर लिया है। आप चाहे तो सिर्फ पुदीने के साथ या सिर्फ धनिया के साथ भी आम की चटनी बना सकते हैं। तो चटनी बनाने के लिए पुदीने के पत्ते को डंठल से तोड़कर अलग रख लेंगे। आम को छीलकर छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। धनिया को भी काट कर तैयार कर लेंगे। चार हरी मिर्च को भी इसे काट लिया है। तो चटनी बनाने की सारी तैयारी कर ली है। यहाँ पर मैंने चटनी बनाने के लिए एक मिक्सी का छोटा वाला जार लिया है। आप चाहे तो इसे सिलवट्टे में भी पीस सकते हैं। तो जार के अंदर सबसे पहले हम आम को डाल देते हैं। इस चटनी को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ती है, सिर्फ सारी चीज़ों को एक साथ डालकर ब्लेंड कर लेना है। अब हम इसमें पुदीना पत्ता डाल देंगे, इसी के साथ धनिया पत्ता भी डाल देंगे, आठ नौ लहसुन की कली को भी डाल देंगे, हरी मिर्च भी डाल देंगे। मैं ये चटनी खट्टी तीखी चटपटी बनाने वाली हूँ, तो मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च तोड़कर डाल दिया है। मिर्चा आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। आप चाहे तो खट्टे को बैलेंस करने के लिए एक चम्मच चीनी या एक से डेढ़ इंच गुड़ का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें आधा छोटी चम्मच सादा नमक और आधा छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे। अब हम इसमें एक से दो बड़े चम्मच पानी डाल देंगे। शुरू में ज़्यादा पानी नहीं डालें। अब हम, हम ढक्कन लगाकर अच्छे से इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से पीस के पेस्ट बना लिया है। पीसते समय मैंने एक से दो आइस क्यूब भी डाल दिया था। आइस क्यूब या ठंडा पानी डालने से इसका रंग काला नहीं पड़ेगा। तो हो सके तो आप भी इसे ज़रूर डालें।
तो इस तरह से गाढ़ा चटनी बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बाउल के अंदर ट्रांसफर कर लेते हैं। इसे आप एक साफ सुथरे कांच के कंटेनर में निकाल कर फ्रिज में एक हफ्ते के लिए भी रखकर खा सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। यह कच्चा तेल है, इसे गर्म करके नहीं डालना है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इससे चटनी का टेस्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। इसमें और भी कोई चीज़ नहीं मिलानी है। तो अब हमारा आम धनिया पुदीने का चटपटी और स्वादिष्ट चटनी बनकर रेडी हो गया है। साथ ही यह हमारे शरीर के लिए भी हेल्दी है। आप इस चटनी में इच्छा अनुसार पानी डालकर गाढ़ा से पतला भी कर सकते हैं। तो इस चटनी को आप समोसे, पकौड़े, किसी भी स्नैक्स के अलावे सिंपल रोटी, पराठे, दाल चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही इजी और सिंपल सी रेसिपी है, तो आप ही इसे ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना कीमती फीडबैक देना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।